आज की वीडियो में हम बात करेंगे NCRD की बुक है 11th Class की NCRD Solutions for Class 11th English Hornville The Portrait of Already ये खुस्वंत सिंग की है और एक इसी टाइटल का है हैंडरी जेम्स ने भी लिखा है तो ये तो आप डिसाइड कर लेना कि किस ने लिखा है हैंडरी जेम्स ले लिखा है खुस्वंत सिंग ने लिखा है जहां तक मुझे बता है तो खुस्वंत सिंग ने लिखा है साइड इसको यह हो सकता है है हैंडरी जेम्स ने लिखा हो क्योंकि अब बहुत टाइम हो गया दो साल दो तीन साल हो गया तो तब जाके मैं इस चैप्टर को कर रहा हूं तो आप राइटर आप देख लीजिए दून्हों ने लिखा है सेम टाइटल है तो क्लास 11 थे इंगलिस और निविल चैप्टर वन दी पोट्रेट आफ अलेडी क्वेस्टेंस प्रॉम एंसी आर्टी टेक्स्ट बुक सॉल्ड अब मैं यहां पर question answer define कर रहा हूं थोड़ा से इनको explain कर रहा हूं क्योंकि कुछ students की request थी तो उस base पर मैं कर रहा हूं ताकि आप लोगों को भी थोड़ा से इसमें help मिल जाए तो यहां पर बात करते हैं पहला question आप देख सकते हैं the three phases of the author's relationship with his grandmother before he left his country to study abroad अब मैं इस question को थोड़ा समझाते हूं ठीके three phases बताने हैं तीन आवस्ताइं बताने हैं किसकी of the author's author की यानि कि लेखक की काके की के sense मापस्टर भी लगता है एक relationship जो अथर का relationship है अपनी किसके साथ with his grandmother अपनी दादी के साथ जो उसके संबंद थे उसकी तीन अवस्ताइं बतानी है कब की before पहले की बतानी है he left यहाँ पे ही है he left his country जब उसने अपनी country को छोड़ा to study abroad और कहां चल दिया अध्यन के लिए abroad चल दिया विदेश चल दिया तो उससे पहले की three stages के बारे में आपे बताना है यानि की phases के बारे में बताना है तो start करते हैं three phases कौन कौन से थे answer आपको दिया है the three phases of the author's relationship with his grandmother before he left the country to study abroad तो तीन phases है author की relationship की उसकी दादी के साथ before he left the country जब उसने country को छोड़ा किसलिए country को छोड़ने का मेन करन क्या था to study abroad वो कहां गया था तो वो कारण है are three phases are ठीक है उसके बारे में बोल लाए यह आर जो लगा है three phases के लिए ठीक है बात करते हैं पहला यहां पर three phases पहले इनकी बारे में डिसकस कर लेते हैं पहला चाइल्ड हूड है दूसरा boy हूड है और तीसरा early youth है और जो hood लगता है ना यह अवस्ता बताने क ले होता है ठीक कौन-कौन सी अवस्ता है यह तो यहां पर बात करते हैं चाइड्डोट की बारे में बात करते हैं बच्पन की बद तो इसमा आपको मैं ही बता रहा हूँ when he went to the village school जब वो जाता था ठीक है helped him to get ready, तयार होने में, जब वो गाहों के स्कूल में जाता था, तो उस टाइम उसकी दादी उसको स्कूल के लिए तयार जब वो होता था, तो उस टाइम उसकी help किया करती थी, ठीक है, and went to school with him, और उसके साथ स्कूल भी जाती थी, यानि कि उसको स्कूल तक छोड़ के आती थ था चाइल लोट की वारे में, ज्यादा आपने पढ़ा होगा, वो फिर उसके बाद मंदर चला जाया करती थी, मंदर में, और साम उसको अपने साथ लाती थी, तो तब तक जो स्ट्रीट डॉक्स बगरा थे, उनको रोटिया बगरा, ब्रेट्स बगरा, वो खिलाया करती थ जो भी थे, ये चैप्टर आप डिटेल में पढ़ेंगी, तो आपको पता चला है, दूसरा है वोई हूड, वोई हूड के बारे में बात है, जब बोई हूड है अब लड़क पन, यानि कि जब एक बोल सकते हैं, वोई हूड वाली एज मात है, तब क्या हुआ, वेन ही वेन लड़क पतार, आप बात में क्या करता है, इंडार रोम भी, लेकिन उसके बाद बावजूद भी वो क्या करता है उसने साजा किया रूम अपने कमरे को किसके साथ बिद ग्रेंड मतल यानि कि दादी के साथ साथ सेर किया दोनों एक ही कमरे में रहते थे गएने बट सी कुड नो लॉंगर हेल्प हिम लेकिन जो उसके दादी थी सी कुड नो लॉंगर हेल्प हिम वो उसके ज्यादर लंबे समय के तक साथ खायता नहीं कर सकी नो यह उसके अध्यन में ठीक है ओथर की जो पड़ाई थी ठीक है ज्यादर लंबे समय था क्योंकि वहाँपे जो सबजेब्स थे ग्रंथ उनकी बारे में बताया करती थी कहानिया सुनाया करती थी तो यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं था यहाँ पर उसके subject अलगते अब यह तीस्रे वाले में आप देखना Early Youth Early Youth के बारे में बात होती हो तो यहाँ पर क्या होता है Youth का मतलर जवानी से होता है अर्ली पहले कहने मादर बाद वेन ही वेन्ट टू दी यूनिवर्सिटी अब जो यूनिवर्सिटी को जाएगा उच्छी सिक्षा के लिए हाईर एजूगेशन के लिए कॉलेज स्टडी के लिए ठीक है अलग हो गया है यह तो यह था यह थी फेज़स थी कहां जब वह स्टडी करने के लिए अब रोड गया उससे पहले अब दूसरे क्वेशन के ओर बढ़ते हैं यहां पर सेकेंड क्वेशन है हॉन्वील क्लास 11 इंग्लिश क्वेशन नमबर टू थी रीजन अब देखें यहां पर त्री रीजन तीन कारण वाइदी ऑथर्स ग्रेंड मदर जिसके कारण ऑथर की ग्रेंड मदर वस दीन किक यहां थी बोट ज्यादा परिशान थी डिस्टर्ब थी आंसर यहां पर दूरी त्रीजन उज़ेंज कारण वाइदी ऑथर्स ग्रैंड मदर वस डिस्टर्ब द्सटर्बड नहीं स्टरड़ से वह क्या करते थी नपरत करते थी घिणा थी उन चीजुसे क्योंकि वहां पर कुछ अलग टाइप की एजिजेंट उनको दी जाती थी जैसे वह चाहती थी कि उनको धार्म ग्रंथ ये God's related इस टाइप की एजूगेशन दी जाए तो वहाँ पे ऐसा कुछ नहीं था सहर के स्कूल में पुरा अलग टाइप की एजूगेशन थी She was pained, pain means दर्द होना उसे दुख था, ठीक, She was pained to know ये जानकर that there was no teaching वहाँ पे कोई भी teaching नहीं थी, किसी भी परकार का कोई section नहीं होता था, किसका of God and scriptures there यानि कि भगवान का और उनके धर्म गरंत जो है, यानि कि जो बेद, पुरान इस टाइप के जो इनका अध्यन होता था, वो इस टाइप की teaching वहाँ पे नहीं थी ये जानकर उसे बहुत दुखी थी, दो कारण थे जो disturb होने के, तीसरा कारण क्या है ये आप जान लेते हैं आपर, तीसरा कारण है कि she was allergic to music, उसे उस संगीत से भी क्या थी, allergy थी, यानि कि पसंद नहीं करती थी, जो वहाँ पी music चलता था, she thought it was not meant for decent people and gentle people, उसे लगता था, ठीक है, क्या लगता था, it was not meant for decent people, यानि कि ये उच्च कुलीन लोगों के लिए नहीं था, ये music चो था, and gentle power, जो सजन लोग होते हैं, उनके लिए ये music बिलोगल भी नहीं था, ऐसा उसकी दादी का मानना था, ठीक है, ऐसा उसकी दादी को लगता था, it was the monopoly, ये क्या था, Monopoly का मतलब होता है, Monopoly का मतलब एक पोली अधिकार जा मतलब, ये क्या था, एक अधिकार था, किसका, of prostitutes and beggars, prostitute बोलते हैं, बैसियाओं का, and beggars, और बिकार हो, हम मैं इसको ऐसे समझाता हूँ, जैसे आजकल जो फेलिनी, जो गाने बगरे चल रहे हैं, जैसे में असली इल अधिकार है, prostitutes, बैसियाओं का, और भिकारीं का, ये उनका मानना था, ये तीन कारण थे, अब नेक्स्ट क्वेशन है, आपर हॉन्विल क्लास, 11th question number 3, अब देखिए, यहाँ पर 3 ways, तीन वह तरीके, यहाँ कारण, in which the author's grandmother, जिसके कारण जो गे, author की grandmother थी, spent her days after he grew up, यान जिन की, author, जब author का अपवालम पोस्टन किया, जब author बढ़ा हो गया, तो उसके बाद, वो 3 से कौन से वेज थे, जिन को follow करते हुए, उसकी तारी ने अपने दिन ब्यतीत किया, ठीक है, अपना टाइम ब्यतीत किया, तो answer यहाँ पर है, तो 3 ways in which author's grandmother spent, author की grand mother ने ब्यतीत किय हर डेज अपने दिन, after he grew up, जब वो बड़ा हो गया था, वो तीन कारण है, 3 ways are, ठीक है, तो 3 तरीके गएन का मतला हो, कारण ना बोले है, तो 3 तरीके, 3 तरीके, 3 रास्ते, ways का मतला हो रास्ता होता ना, 3 तरीके थे, कि अपनी लाइफ को जीने की, जब वो बढ़ा हो गया जब study करने के लिए abroad चला गया था तो she lived alone in her room अब वो अकेले रहती थी अकेले रहती थी इन हर रूम अपने कमरे में as she had accepted her loneliness quietly ऐसे लगता था मानों की उन्होंने क्या कर लिया था she had accepted उन्होंने स्विकार कर लिया था ठीक हर loneliness अपने अकेले पन को quietly अब अकेला रहना हुनोंने पसंद का लिया था अपने कबरे में अखेली रहती थी she sat at her spinning wheel अब उप क्या करती थी बैठ थी अपने spinning wheel पर जो spinning यानि की spin करने वाले घूमने वाली जो wheel थी यानि की chair पर और क्या करती थी रिसाइटिंग प्रेयर्स और वहां पे प्रेयर्स गुनवनाया करती थी रिसाइट करती थी ठीक है यानि की भजन गाया करती थी थार्ड कॉइंट है in the afternoon अब दो फैर के समय में क्या करती थी she would feed वो खिलाया करती थी ठीक है she would feed खिलाया करती थी किसको इस पैरोज को गरह या बगरा जो होते हैं उनको खिलाया करती थी दाने बगर ठीक है और कितने टाइम के लिए आधे घंटे के लिए तो यह थे तीन जो तरीके थे जिसके साहता से वह अपने टाइम को वेतीत करती थी जब ऑथर बढ़ा होना थीक तो कैसे लगे आपको वीडियो जरूर बताएगा अगर यह आपके लिए helpful है तो अधिक साधिक इसको share कीजिएग और आगे और चेप्टर्स पर भी question answers को define करना हो तो आप बता सकते हैं आप comment box के जरीए यह बिल्कुल ना सोचीए कि sir हमसे दूर है तो हमारे help कर पाएगे यह नहीं कर पाएगे तो मैं अपनी तरफ से जितनी कोश जितना मतलब हो पाएगा मैं अपनी तरफ से कोशिस थैंक यू सो मच मिलते एकली वीडियो में